Class टेन की एक्सरसाइज 3.6 का क्वेश्चन नंबर इसमें वन का टू और थ्री सोल्व करेंगे, ठीक है? क्वेश्चन ये कह रहा है कि solve the following pairs of equation by reducing them to a pair of linear equation. इनको क्या करना है, रिड्यूस करके कन्वर्ट करना है पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन में, उसके बाद सोल्व करना है, ठीक है? तो इसको क्या लिख सकते हैं हम लोग, इसका वन का सेकेंड नंबर क्वेश्चन है two divided by root x plus three divided by root y equal to two है। तो इसको हम लोग क्या कर सकते हैं कि इतना जब है तो इसको हम लोग इतना तो लिख सकते हैं टू मल्टीप्लाई वन। तो यहाँ से क्या कर सकते हैं, टू हम बाहर कॉमन ले सकते हैं और यहाँ पे क्या बच गया one divided by root x, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे हम लोग लिखें लिखेंगे क्या, टू इंटू ब्रैकेट में one divided by root x plus इसमें थ्री कॉमन ले लेंगे, थ्री मल्टीप्लाई वन अगर हो वो लिख सकते हैं इसको। तो थ्री बाहर लेंगे तो क्या आएगा, one divided by root y equal to two. उसी तरह से इस वाले में हम ऐसा कर सकते हैं, four divided by root x minus nine divided by root y equal to minus one है। तो इसमें से फोर बाहर कॉमन लेते हैं तो यहाँ वन बचेगा, तो लिख सकते हैं फोर इंटू ब्रैकेट में one divided by root x minus nine बाहर लेंगे तो one divided by root y equal to minus one हो जाएगा। तो इन दोनों में हम लोग देख रहे हैं क्या, one divided by root x दोनों में कॉमन है, यहाँ one divided by root y दोनों में कॉमन है, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, लेट कर लेंगे। Let one by root x equal to a और one by root y equal to b. तो हमारा इक्वेशन क्या बन जाता है, फर्स्ट वाले को हमने ए माना था और सेकंड वाले को हमने बी माना था। तो यहाँ से हो जाएगा two a plus three b equal to two और ये हो जाएगा four a minus nine b equal to minus में वन, इतना लिख सकते हैं। तो यहाँ से हमारा इक्वेशन जो बनेगा क्या बनेगा, two a plus three b equal to two, two a plus three b equal to two और four a minus nine b equal to minus one, ये हमारा इक्वेशन सेकेंड हो जाएगा। इसमें अगर बी वाले टर्म को हम कटाते हैं तो यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे नाइन है, तो इसको भी इसके बराबर होना पड़ेगा। तो इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा इसके बराबर। तो यहाँ पे लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन वन में हमने थ्री से मल्टीप्लाई किया और प्लस कर दिया इक्वेशन टू को। तो फर्स्ट इक्वेशन में हमने थ्री से मल्टीप्लाई किया है तो थ्री से इसमें सब में मल्टीप्लाई होगा, तो टू थ्री जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन और टू थ्री जा सिक्स, इतना लिख सकते हैं। और सेकेंड इक्वेशन जैसे था हमने वैसे यहाँ पे लिख लिया। अब यहाँ पे प्लस में नाइन बी है और माइनस में नाइन बी है, ये तो कैंसिल हो जाएगा। तो six a plus four a equal to हम सोल्व करेंगे तो क्या आएगा हमारा टेन ए, और यहाँ पे सिक्स में से वन माइनस करेंगे तो फाइव आएगा। यहाँ से हम ए का वैल्यू अगर लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं कि पहले से यहाँ पे क्या है, फाइव है, ये हमने लिख लिया, मल्टीप्लाई में टेन है तो इधर जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। तो फाइव टू जा टेन, वन अपॉन टू, ये आया हमारा ए का वैल्यू। तो लिखेंगे यहाँ पे putting the value of a in equation first वाले इक्वेशन में इसको रखेंगे तो फर्स्ट वाला इक्वेशन क्या है हमारा, two a plus three b equal to two है। तो टू इंटू ए का वैल्यू आया है कितना, वन बाई टू, तो ए के जगह पे हम लोग लिख लेंगे वन बाई टू और टू तो पहले से था, टू से टू कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे टू वन जा टू, ये टोटल जब सोल्व करेंगे तो हम लोग तो वन वन जा वन और प्लस में थ्री बी इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा, टू हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं क्या, थ्री बी यहाँ पे लिख लिए, टू था यहाँ लिख लिए, प्लस में वन इधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस वन, टू में से वन माइनस करेंगे तो वन आएगा। यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाई में है तो इधर जाके क्या हो जाएगा, वन डिवाइडेड बाई थ्री, तो बी का भी वैल्यू निकल गया, ए का वैल्यू वन बाई टू और बी का वैल्यू वन बाई थ्री। तो यहाँ से लिख सकते हैं कि हमने क्या माना था, तो लिखेंगे यहाँ पे now one by root x equal to a और one by root y equal to b. A के जगह पे ए का वैल्यू और बी के जगह पे बी का वैल्यू वन बाई थ्री हम लोग रख लेंगे, ठीक है। और ए के जगह पे वन बाई टू आया था। यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे रूट एक्स को वन में, तो क्या आएगा हमारा रूट एक्स, टू को वन में करेंगे तो टू वन जा टू आएगा। इसको भी क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, रूट वाई को वन में करेंगे तो रूट वाई हो जाएगा और थ्री को वन में करेंगे तो थ्री वन जा थ्री हो जाएगा। यहाँ से हमने क्या किया कि दोनों साइड हमने स्क्वायर कर लिया, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो रूट हट जाएगा, एक्स हो जाएगा और टू का स्क्वायर करेंगे फोर हो जाएगा। यहाँ से क्या होगा, रूट वाई का स्क्वायर करेंगे वाई और थ्री का स्क्वायर थ्री थ्री जा नाइन, तो इस तरह से हमारा एक्स का वैल्यू फोर एंड वाई का वैल्यू क्या आ गया नाइन। इस तरह से हम लोग वन का सेकेंड हम लोग सोल्व करेंगे। अब हम इसमें क्वेश्चन नंबर थर्ड को सोल्व करेंगे। वन का थर्ड जो कि इसी टाइप का क्वेश्चन है। इसमें क्या था कि जो भी इक्वेशन दिए गए थे हमको क्या करने हैं, पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन में कन्वर्ट करके तब हमको सोल्व करना है। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, four upon x plus three y equal to fourteen, यह हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है और इसके साथ क्या है, three by x minus four y equal to twenty three है। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं फोर मल्टीप्लाई वन, तो फोर कॉमन लेंगे तो वन ऊपर और नीचे एक्स आएगा, तो four into one upon x हो जाएगा और प्लस में थ्री, इसमें तो ये तो वाई डिवाइड में नहीं है, ऐसा ही है तो ऐसा ही इसको हम लोग लिख लेंगे। थ्री कॉमन ले लेंगे तो क्या सिर्फ बचेगा y, three into y s, इस तरह से लिख लेंगे, इक्वल टू क्या हमारा फोर्टीन है। इसके बाद से इसमें थ्री कॉमन लेंगे, थ्री मल्टीप्लाई वन लिख सकते हैं थ्री को, तो थ्री कॉमन लेंगे बाहर तो ऊपर में वन होगा और नीचे में एक्स होगा, तो थ्री कॉमन लेकर वन अपॉन एक्स लिख सकते हैं ऐसे, और माइनस फोर को हम बाहर कॉमन लेते हैं तो ब्रैकेट में लिख सकते हैं वाई इक्वल टू हमारा क्या हो गया ट्वेंटी थ्री हो गया। अब इसमें क्या करेंगे, वन बाई एक्स को हम लोग लेट कर लेंगे ए के बराबर और वाई को मान लेंगे क्या, वाई को बी के बराबर मान लेंगे, ठीक है। तो ये हमारा इक्वेशन क्या बनेगा, फर्स्ट वाले को हमने ए माना है और सेकंड वाले को बी, तो four A plus three B equal to fourteen हो जाएगा। और सेकेंड इक्वेशन क्या बनेगा, three A minus four B equal to twenty three, है ना। तो ये हमारा इक्वेशन फर्स्ट हो गया और ये इक्वेशन हमारा सेकेंड हो गया। अब यहाँ पे हम बी वाले टर्म को कटा रहे हैं, तो बी वाले टर्म में इसमें कोफिशिएंट फोर है, इसमें थ्री है। इस वाले फोर से इस फर्स्ट वाले इक्वेशन में मल्टीप्लाई करेंगे और इस वाले कोफिशिएंट से जो फर्स्ट वाले में है इससे हम सेकेंड वाले में मल्टीप्लाई करते हैं। तो लिखेंगे यहाँ पे फ्रॉम इक्वेशन वन में हमने फोर से मल्टीप्लाई किया और प्लस कर दिया इक्वेशन टू में थ्री से मल्टीप्लाई करके। फर्स्ट वाले में हम इसमें टोटल टर्म में फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर फोर जा सिक्सटीन ए है तो ए लिख लेंगे, थ्री बी को फोर में करेंगे तो थ्री फोर जा ट्वेल्व बी हो जाएगा और फोर्टीन को फोर में करेंगे फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। थ्री से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री थ्री जा नाइन ए और फोर थ्री जा ट्वेल्व बी, ट्वेंटी थ्री को हम थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी नाइन हो जाएगा। ये प्लस और ये माइनस कैंसिल हो गया, सिक्सटीन ए और नाइन ए प्लस करेंगे ट्वेंटी फाइव ए हो जाएगा। फिफ्टी सिक्स और सिक्सटी नाइन को प्लस करेंगे वन ट्वेंटी फाइव होगा, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, five times twenty five, five ज़ा क्या हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ से ए का वैल्यू क्या आ गया हमारा फाइव आ गया। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं क्या, putting the value of A in equation first, equation first या फिर सेकंड किसी में रखेंगे तो हमारा वैल्यू आ जाएगा। तो हमने यहाँ पे इक्वेशन फर्स्ट में रखा तो लिखेंगे यहाँ पे putting the value of A in equation first. Equation first है four A plus three B equal to fourteen, तो फोर मल्टीप्लाई ए की जगह पे ए का वैल्यू रखेंगे क्या फाइव है, plus three B equal to fourteen, तो ये हो जाएगा हमारा twenty plus three B equal to fourteen हो गया। थ्री बी जैसे था वैसे हमने लिख लिया, फोर्टीन ऐसे लिख लिया और प्लस में ट्वेंटी इधर जाके माइनस हो जाएगा, ट्वेंटी में से फोर्टीन माइनस करेंगे सिक्स होगा और बड़ा का साइन माइनस लिख लेंगे। अब यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाई में है तो माइनस सिक्स डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, डिवाइड में चला जाएगा थ्री, तो थ्री टू जा सिक्स, यहाँ पे हमारा बी का वैल्यू क्या आया माइनस में टू। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि हमने क्या लेट करा था, तो one by x equal to हमने माना था ए, वाई को हमने माना था बी। तो यहाँ से ए का वैल्यू क्या आया हमारा फाइव आया, तो इसको हम नीचे वन है हाइडन है छुपा हुआ है तो वन नीचे लिख सकते हैं, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे फाइव में एक्स को तो फाइव एक्स हो गया, वन को वन में करेंगे तो वन वन जा वन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा five x equal to one one जा वन और ये ऐसा ही रह जाएगा। बी का वैल्यू क्या है हमारा माइनस टू है, जैसे था वैसे हमने यहाँ पे लिख लिया। यहाँ से फाइव मल्टीप्लाई में है तो ये हमारा वन डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा फाइव, तो एक्स का वैल्यू हो गया वन बाई फाइव और वाई का वैल्यू माइनस में टू। हेंस लिख सकते हैं एक्स का वैल्यू क्या हो गया वन बाई फाइव और वाई का वैल्यू हो गया माइनस टू। इस तरह से इसका हम लोग ये क्वेश्चन सोल्व कर लेते हैं।